तो जहांगेरपुरी पर जंग की धर्मकी क्यों दी जा रही है? इसके बहाने देश को सुलगाने की कोशिश क्यों जा रही है? इस परम बहस को आगे बढ़ाएंगे खास महमानों के साथ लेकिन उससे पहले कुछ एहम सवाल भी उठ रहे हैं और साथ ही सबसे पहले आपको य मामले की कोशिश की गई यह 3 अपरेल की घटना है इसके बाद अपरेल में ही 8 अपरेल को सीतापुर में महंत बजरंग की हेट स्पीच आपने सुनी यह 8 अपरेल का मामला है फिर 10 अपरेल राम नवमी के दिन शोभाय आत्रा निकाली गई कई जगहों पर हिंसा की तस्वीर और खबरे सामने आई वो भी आपने देखी अपरेल के महीने में 10 अपरेल का यह मामला इसके बाद 12 अपरेल को लेकर लाउट स्पीकर पर राज ठाकरे का अल्टीमेटम उन्होंने काल्टीमेटम माराश्ट्रुस सरकार को दिया था इसके बाद 16 अपरेल दिल्ली के पूरे पूरी इलाके में हिंसा भड़की हनुमान जयन्ती के मौके पर शोभा यात्रा जब निकाली जा रही थी, फिर 21 अपरेल मौलाना तौकी रजा ने धमकी डेडाली है इस पूरे मामले को लेकर, तो ये पूरा अपरेल का आंकड़ा आपने देखा कि अपरेल में देश म तनाव की स्थती कैसे, कहीं हेट स्पीच, कहीं पर जिस तरह से पत्राव हुआ है, जिस तरह से बयान बाजी हो रही है, इस माहौल को और क्यों आखर भड़काया जा रहा है, इस पर हम बात करेंगे, सभी खास मेमान मेरे साथ जुड़ गए हैं, एक एक करके मैं आपसे उन प्रोफेसर हमारे साथ वो भी जुड़ रहा है इस चर्चा में और इसी के साथ मुस्लिम स्कॉलर अतिकुर रह्मान साहब भी हमारे साथ जुड़ है, आप सभी का बहुत स्वागत है बीपी न्यूस पर, शुरबात में रागनी नाय कापी से कर लेती हूँ, क्योंकि ये ए शिरीन सबसे पहले तो मैं कहना चाहती हूँ कि कॉंग्रेस पार्टी मन वचन और कर्म से ये कहती है और मानती है कि ऐसी बानी बोलिये मन का आपा खोए, औरन को शीतल करे आप हुँ शीतल हो, तो किसी भी तलहा का नफरती, भड़काउ, जहरीला भाशन जो वेमनस्य और द बल्कि ऐसे भाशन देने वाले व्यक्ति का जाती धर्म पर न जाते हुए, कड़ी से कड़ी कानूनी कारवाई करनी चाहिए ताकि देश जो हमारा कौमी एकता के लिए और सर्वधर्म संभाव के लिए जाना जाता है, वो बचा रहे हैं। पर आपने बहुत ही महतुकून स प्रिधान मंत्री जी कहते हैं कि वो हिंदू रिदय समराथ हैं, पर उनकी नाप के नीचे, तमाम शोभा यात्राएं जो देश भर में निकल रही हैं, खरगौन से लेकर जहांगीर पूरी तक, उपर पत्राव हो जाता है, ग्रह मंत्राले से कोई आवाज नहीं उठती, इस पार्टी बुल्डोजर का जो अन्याय चल रहा है, उसके खिलाफ है, हमें लगता है कि ये ना सिर्फ कुछ घरों पर चल रहा है, बल्कि गरीबों पर भी बुल्डोजर चल रहा है, ये बुल्डोजर चल रहा है, न्याय पर ये बुल्डोजर चल रहा है, संविदान प लेकिन भारत की कौमी एक्ता पर मत चलाइए, मजभी तहजीब पर मत चलाइए, और इन विबादों को खत्प करने की कोशिश करिए, अगर कोई, मैं एक बात बोलूँगी, बस आखरी बात पर आप चली जाएगा शरी, अगर मान लीजे कहीं पर हत्रा होता है, आप उन लोग कि शिरीर आप महगारी पर बात ना कर सकती, फैताले साल में सबसे बढ़ जादा पढ़ रहे ही, बेरोज़गारी पर बात ना कर सकती, लेकिन राजी लाइन की मुझे ये भी तो रताइए, आप क्यानिए का बुल्डोजर, जो अवैद है, उसके खलाफ तो कानूनी कारवा होगी ना, जो अतिकरमण है, उससे तो हटाए ही जाएगा.